आपके दो तरीके के स्टूडेंट होते हैं, ध्यान से सुनना, जितने भी आप लोग हैं आप में से दो तरीके के स्टूडेंट हैं। एक तो वो स्टूडेंट होते हैं जिनको जो आपके CTET के एग्जाम में pedagogy होती है उनको बहुत ही आसान लगती है, इजी लगती है। एक वो स्टूडेंट होते हैं जिनको ये pedagogy बहुत हार्ड लगती है। अब देखिए, अगर मेरे अकॉर्डिंग अगर आपने आज की वीडियो देख ली और देखने के बाद इसको सही तरीके से समझ लिया और इसके ऊपर इंप्लीमेंट करा, तो मैं आपको प्रोमिस करता हूं आज की वीडियो को देखने के बाद, समझने के बाद और इंप्लीमेंटेशन करने के बाद सिर्फ 10 दिन या 15 दिन इंप्लीमेंटेशन कर लेना, आपको pedagogy सबसे आसान लगेगी और सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट है आपका pedagogy. मैंने कहा ना, आपकी आधी आती है pedagogy. CDP उठाओगे आधी pedagogy आएगी 15 नंबर की, ईवीएस उठाओगे 15 नंबर की आएगी, मैथ्स उठाओगे 15 नंबर आएगी, लैंग्वेज उठाओगे आधी आएगी, सोशल साइंस और साइंस के अंदर जाओगे तो भी आपको वहां पर pedagogy देखने को मिलेगी। सबसे स्कोरिंग आपका जो रहती है आपको pedagogy देखने को मिलती है। pedagogy तो एक ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आप लोग मुझे आंख बंद करके भी पेपर में भेज दोगे तो भी शायद ही मेरे दो चार क्वेश्चन गलत होंगे, वरना मैं ज्यादातर सभी क्वेश्चन सही करके आऊंगा, ठीक है। और इतने ही मेरे स्टूडेंट करके आएंगे अगर मेरी गाइडेंस को पूरा प्रॉपर फॉलो करके जाएंगे। आप लोग भी यही काम करोगे अगर आपने आज की वीडियो को सही से फॉलो करा तो, और जितनी चीजें आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बता रहा हूं उनके ऊपर सही तरीके से इंप्लीमेंट करा तो। क्योंकि सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि pedagogy के लिए आपको पढ़ना क्या है, कहां से पढ़ना है और किस तरीके से पढ़ना है। उसके बाद फिर मैं वीडियो के एंड में क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस आप लोगों से करवाऊंगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि pedagogy को करने का जो एक्चुअली में जो तरीका होता है वो किस तरीके का होता है। बड़ी महत्वपूर्ण वीडियो आज की होने वाली है और बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, और वीडियो को करते करते आपको पता लगेगा यार इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होता है pedagogy, और यही एक सब्जेक्ट होता है pedagogy जिसकी वजह से मैं कहता हूं कि CTET का जो एग्जाम होता है वो सबसे इजी एग्जाम होता है बाकी के टेट एग्जाम के कंपैरिजन में। क्योंकि बाकी के जो टेट के एग्जाम होते हैं, लाइक आपका जो यूपी टेट का एग्जाम होगा या मान लीजिए रीट हो गया, you TET हो गया, छत्तीसगढ़ टेट हो गया, उसमें ज्यादातर में आपका कंटेंट आता है। बट CTET के एग्जाम में आधे में आपकी pedagogy आ जाती है, जिसकी वजह से आपका एग्जाम आसान हो जाता है CTET का। इसलिए मैं CTET के एग्जाम को बहुत आसान मानता हूं pedagogy की वजह से, ठीक है। और आप भी इसको आसान मानोगे, इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, ठीक। अब देखिए pedagogy के मैं आपको बताता हूं क्या क्या चीज आपको पढ़नी है, कहां से पढ़नी है, सब ए टू जेड आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और जो लोग नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये आपकी CTET की क्लासेस आपके एग्जाम तक चलने वाली है, तो ये क्लासेस आपको एग्जाम तक मिलती रहेगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक एंड शेयर बिना कहे आप लोग कर दिया करो। जो बच्चे नए आए हैं उनको शायद पता नहीं होगी, तो ये मेरे CTET के नोट्स है जिनको आप लोग मेरी वेबसाइट Sachin academy dot com से जाके ले सकते हो, जिनके अंदर ये सारा मटेरियल आपको मिल जाएगा। बाकी CTET के लिए आपको अलग से कोई भी एक्स वाई जेड बुक लेने की जरूरत नहीं है, ना कोई प्रैक्टिस सेट लेना है, ना कोई एनसीईआरटी लेनी है, ना कोई कंटेंट फलाना डिगना, कुछ नहीं लेना आपको। इनके अंदर आपको सारा मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब शुरुआत करते हैं आपके CTET की pedagogy की। और अब आपको बेसिक से सारी चीजें बताऊंगा कि आपको क्या क्या चीजें करनी है और कहां से करनी है।
जी मैं ठीक हूं, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। सभी को गुड इवनिंग। चलिए अब शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की ओर। अब ध्यान से एक एक पॉइंट के ऊपर सुनते जाना, अपनी नजरों को गड़ा के रखना एक पॉइंट के ऊपर, सबके ऊपर मत फैलाना, ठीक है। एक एक पॉइंट के ऊपर अपनी नजर को फैला के रखना। pedagogy को मैंने अलग अलग पार्ट के अंदर डिवाइड करा है। अब देखिए आपको pedagogy के लिए क्या क्या चीजें पढ़नी है उनके ऊपर नजर डालते हैं। तो मैंने इसको अलग अलग पार्ट में डिवाइड करा है जहां से आपको pedagogy आपको कवर करनी है। देखिए सबसे पहले आपको pedagogy के लिए जो चीजें पढ़नी है वो पढ़नी है आपको, दो डॉक्यूमेंट आपको पढ़ने बहुत जरूरी है। पहला डॉक्यूमेंट है आपका एनसीएफ 2005 यानी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005। देखिए ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो ये बताता है कि आपको बच्चों को क्या पढ़ाना है और किस तरीके से पढ़ाना है। अब देखिए पहले क्या होता था, जो पहले जो टीचर बनते थे भाई अपना कोई भी कोर्स करा उसके बाद सीधा अपना भर्ती निकली और उसमें जाकर अपना अप्लाई कर दिया और टीचर बन गए। बट अब ऐसा नहीं होता। अब पहले CTET पास करो या टेट पास करो, उसके बाद मेन वैकेंसी निकलेगी उसको पास करो, उसके बाद जाकर सिलेक्शन होता है, ठीक है। या CTET पास करो और उसके बाद जाकर अपना जैसे बिहार में होता है अपना फेज वगैरह निकलेगा तब जाकर पास करो। तो CTET तो पास करना जरूरी है। उसका रीजन गवर्नमेंट ने निकाला कि CTET पास करने के बाद हमें जो है एक गुणवत्तापूर्वक टीचर मिलेंगे, क्वालिटेटिव टीचर निकलेंगे, जिनको एक्चुअली में पता होगा कि बच्चों को किस तरीके से ट्रीट करना है, बच्चों को किस तरीके से पढ़ाना है, बच्चों के साथ किस तरीके से तालमेल बैठाना है। तो इन इन सभी तरीकों को बताया गया है एनसीएफ 2005 के अंदर। तो एनसीएफ 2005 के अंदर बताया गया है कि आपको बच्चों के साथ किस तरीके से ट्रीट करना है, कि भाई बच्चों को आप जो भी चीज पढ़ा रहे हो वो बच्चों को उनके वास्तविक जीवन से जोड़कर पढ़ानी है। बच्चों को कभी भी आप रोट लर्निंग से मत पढ़ाइए, मतलब रटाने रटने पर मत पढ़ाइए, ठीक है, रटन प्रणाली से उसको मुक्त करके पढ़ाइए। बच्चों को कभी भी आप पनिशमेंट मत दीजिए किसी भी तरीके की, ना तो फिजिकली पनिशमेंट दीजिए, ना ही उसको ओरली पनिशमेंट दीजिए, ना ही उसको मानसिक पनिशमेंट दीजिए किसी भी तरीके की। हम लोगों की खूब ठुकाई हुई है, कभी हाथ खड़े कर दिए, कभी मुर्गा बना दिया, कभी ठीक है डंडों से खूब तोड़ाई कर दी। बट आज की डेट में बच्चों को आप किसी भी तरीके की पनिशमेंट नहीं दे सकते, ये बात आपको ध्यान रखनी है। उसके अलावा बच्चों को ज्यादा से ज्यादा अपॉर्चुनिटी आपको देनी है, ज्यादा से ज्यादा अवसर आपको देने हैं जिसमें बच्चा खुद करके सीखे, बच्चे की मातृभाषा के ज्यादा से ज्यादा अवसर देने हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीजें जो बच्चे और बच्चे से जुड़ी हुई है उन सब की डिटेल आपके एनसीएफ 2005 में दी हुई है। तो ये डॉक्यूमेंट आपको बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए पढ़ना। जब आप लोग एनसीएफ 2005 को पढ़ लेते हो तो आपकी मेंटेलिटी एकदम चेंज हो जाएगी यार मतलब ऐसी चीज है मतलब जो हम हमको पढ़नी पड़ेगी। एनसीएफ 2005 के ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर बनाई हुई है, आपको कुछ भी नहीं करना, उस वीडियो को देख लेना। मैं आपको चैलेंज देता हूं, एक बार अगर आपने वो वीडियो देख ली ना, आपकी मेंटेलिटी अपने आप चेंज हो जाएगी। आपको पता लग जाएगा कि यार आज की डेट में बच्चों को इस तरीके से ट्रीट किया जाता है, इस तरीके से पढ़ाया जाता है, हमारे साथ तो नहीं होता था ऐसे। तो सबसे पहला काम आपको करना है एनसीएफ 2005 की वीडियो आपको देखनी है। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर उसको डाला हुआ है, उसको आप लोग देखना, ठीक है। उस वीडियो को जरूर देखना आप लोग, क्योंकि जिस तरीके से मैंने उसमें समझाया हुआ है, बताया हुआ है कि आज की डेट के अंदर आपको बच्चों के साथ किस तरीके से करना है, किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, वो सबसे ज्यादा हेल्प आपको यहां से मिलेगी। पहला डॉक्यूमेंट हुआ आपका एनसीएफ 2005।
दूसरा बड़ा महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है आपका एनईपी 2020 यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। देखिए जब से आपका CTET का एग्जाम हो रहा है आपका 2011 से आपका स्टार्ट हुआ, एनईपी 2020 से आपका क्वेश्चन नहीं आया क्योंकि उससे पहले तो आई भी नहीं थी ये पॉलिसी, ठीक। बट पिछली बार ऑनलाइन एग्जाम में आपकी खूब भर भर के ऐसे क्वेश्चन आए। आपको एक चीज ध्यान रखनी है, एनसीएफ 2005 और एनईपी 2020 के अंदर बहुत समानताएं देखने को मिलती है। अगर मैं इनके पेडागोजिकल एस्पेक्ट के संबंध में बात करूं ना तो सेम ही देखने को मिलती है। दोनों ही कहते हैं कि बच्चों को पनिशमेंट नहीं देनी, दोनों ही कहते हैं कि बच्चों को ज्यादा से ज्यादा अपॉर्चुनिटी देनी है, दोनों ही कहते हैं कि बाल केंद्रित शिक्षा को अपनाना है, दोनों ही कहते हैं कि बच्चों को जो भी पढ़ा रहे हो वो वास्तविक जीवन से जो, जोड़कर पढ़ाइए। तो दोनों ने लगभग सेम बातें कही हुई है। तो आपको एनईपी 2020 भी आपको पढ़ना जरूरी है, इसके ऊपर भी मैंने यूट्यूब पर वीडियो बनाकर डालनी है, डाली हुई है। तो आपको pedagogy के लिए ये दोनों की दोनों ही वीडियो आपको जरूर देखनी है। इन दोनों वीडियो देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि आज की डेट के अंदर आपको बच्चों के संबंध में किस तरीके से पेश आना है, किस तरीके से उनको पढ़ाना है और किस तरीके से आपकी मेंटेलिटी चेंज हो जाएगी इन दो वीडियो देखने के बाद, ठीक है। एक एक करके मैं आपको बताने वाला हूं, ध्यान से सुनते जाइए। पढ़ना आपको बाद में है, पहले आपको यह समझना जरूरी है कि पढ़ना क्या है, उसके बाद चालू करना आप, ठीक है। तो सबसे पहला काम है यूट्यूब पर इन दोनों वीडियो को देखना, एनसीएफ 2005 और एनईपी 2020, ठीक। पहला काम खत्म हुआ। उसके बाद एनसीईआरटी की समरी को आपको पढ़ना है। अगर आप लोगों ने एनसीईआरटी की किताबें पढ़ी होगी तो कुछ तो एनसीईआरटी की किताबों में चैप्टर में दिया हुआ है, कुछ एनसीईआरटी किताबों के नीचे दिया होता है कि अध्यापक के लिए संदेश दिया होता है। तो ये काम तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा आप लोगों के लिए। आपके लिए एक शॉर्टकट मैं आपको तरीका बताता हूं, इसको आप लोग रहने देना, इसको मैं करा दूंगा आपको। जो मेरी डेली क्लास चलती है उसमें मैं इसको एड ऑन करता रहता हूं, तो इसको मैं करा दूंगा आपके लिए, ठीक। तो ये चीज, ये वाला सेक्शन आपका कंप्लीट हुआ। तो पहला सेक्शन तो हो गया आपका ये वाला, इनको आप लोग जाकर अभी देख लेना और ये इसको क्लास में मैं कराता रहता हूं। तो पहली चीज तो आपको ये वाली करनी है, इससे आपकी बहुत क्लियरिटी हो जाएगी आपकी pedagogy को लेकर, ठीक। एक और जरूरी बात आपको बताता हूं, जो आपकी pedagogy पूछी जाती है ना, ये खाली CTET के एग्जाम में नहीं पूछी जाती। CTET के एग्जाम के बाद केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी भी जल्दी आपको देखने को मिलने वाली है, जिससे आपको जॉब मिलेगी। वहां पर आपकी pedagogy आएगी तो वहां पर भी आपको हेल्प करेगी। मान लीजिए आपकी डीएसएसबी की वैकेंसी आ गई, वहां पर pedagogy आती है, वहां पर आपको हेल्प करेगी। राजस्थान के अंदर मेन वैकेंसी देखने को मिलेगी, वहां पर आपकी pedagogy आती है, वहां पर भी यही हेल्प करेगी आपकी। और मान लीजिए सुपर टेट के अंदर आती है तो कुछ नंबर के पेडागोजिकल क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा, तो वहां पर भी आपको हेल्प करेगी। आप कोई भी टीचिंग का एग्जाम उठाकर ले आओ मेरे पास, जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, अगर यह आपने इन चीजों को इंप्लीमेंट कर लिया तो इससे बाहर आपकी pedagogy देखने को नहीं मिलेगी। आप मुझसे लिखवा कर ले लो ये चीजें, ठीक है। तो pedagogy इससे बाहर देखने को नहीं मिलेगी, बस समझते जाइए जो जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि pedagogy को करने के लिए किसी बुक किसी टीचर की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस चीजें समझते जाइए आप लोग, ठीक। तो पहली चीज तो ये हो गई। उसके बाद देखिए अब दूसरी बात समझिए, जो आपके पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड जो आपके pedagogy में यूज होते हैं। देखिए एक सिंपल सी बात आपको बताता हूं, जैसे CTET के एग्जाम मैंने भी दिए, मैंने भी पास किए जब मैं देता था CTET के एग्जाम, ठीक है। उसके बाद तो मैंने गवर्नमेंट जॉब ली थी भाई, CTET के एग्जाम पास करे, फिर मैंने एग्जाम को निकाला, उसके बाद मुझे जॉब मिली।
तो जब मैंने एग्जाम दिए और एग्जाम निकाले तो अनुभव होता जाता है आदमी को। फिर मैंने पढ़ाना शुरू करा, कई सालों को मुझे एक्सपीरियंस हो गया। तो जब आदमी इतने टाइम से पढ़ता रहता है, पढ़ाता रहता है, तो एक्सपीरियंस हो जाता है और उसको कुछ नई नई चीजों का अनुभव मिलता रहता है। तो मुझे कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड मिलते गए। जैसे अगर किसी ऑप्शन में ओनली आ जाए, केवल आ जाए, तो भाई आपका ये नेगेटिव वर्ड हो जाएगा, ऐसे ऑप्शन में देखते उसको गलत काट दो। अगर बच्चों को अवसर देने की बात आ जाएगी तो आपका पॉजिटिव वर्ड आपका आ जाएगा। अगर बाल केंद्रित शिक्षा की बात आ जाएगी तो आपका पॉजिटिव आ जाएगा। तो इस तरीके से कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड देखने को मिलते हैं, जो कि pedagogy में एक रामबाण तरीका होता है इसको सोल्व करने का। और ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड होते हैं ना, इनके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाकर डाली हुई है। बट बा, बात ध्यान से सुनना, जो पिछली बार ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसमें जो मैंने पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड बताए थे, दो तीन पॉजिटिव नेगेटिव वर्ड जो है वो बेकार हो गए, ठीक है, और उसके अलावा कुछ दो चार जो है नए देखने को मिले। तो इन पॉजिटिव और नेगेटिव जो वर्ड थे इन पर न्यू वीडियो आपको जल्दी देखने को मिलेगी, ठीक है। अब इन पर न्यू वीडियो जल्दी ही देखने को मिलेगी, जो नए पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको देखने को मिलेगी, जो पिछली बार ऑनलाइन हुआ था, क्योंकि मुझे अपडेट करने पड़ेंगे, क्योंकि पिछली बार मल्टीपल शिफ्ट में कई सारे पेपर हुए थे, तो कुछ नए देखने को मिले थे और कुछ दो तीन पुराने हो गए थे, ठीक है। बाकी सेम एज it is वो चली रही है जो पहले चल रहे हैं। तो आपको कुछ ये पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड देखने, और ये सिर्फ CTET में काम नहीं करेंगे, आपके सभी टीचिंग एग्जाम में काम करते हैं, एक्स वाई जेड किसी में भी उठा के देख लो। तो दूसरा काम आपको ये काम करना है। उसके अलावा तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण काम जो आपको pedagogy में करना है, सबसे महत्वपूर्ण काम अगर मैं बात करूं इन सब में जो सबसे ज्यादा जरूरी है, वो है बच्चा। बच्चों को आपको सुप्रीम पावर मानना है। इस संसार में सबसे बड़ी चीज है भगवान। भगवान के बाद अगर दूसरी सबसे चीज सुप्रीम पावर अगर कोई है तो वो है बच्चा। बच्चों को आपको सबसे बड़ी पावर मानना है। कभी बच्चे की गलती मत निकालना। बच्चे से जुड़ी हुई जितनी भी चीज है, चाहे बच्चे के विचार हो, चाहे बच्चे की गलतियां हो, चाहे बच्चे के मिसकंसेप्शन हो, चाहे बच्चे की मदर टंग हो, उसको ज्यादा से ज्यादा उसको अप्रिशिएट करना है, उसको एनकरेज करना है। कभी भी उसको प्रतिबंधित नहीं करना, कभी भी उसको सीमित नहीं करना, हमेशा उसको बढ़ावा देना है, हमेशा उसको अवसर देना है। कभी भी बच्चे की, बच्चे को मतलब कम नहीं आंकना, हमेशा बच्चों को सुप्रीम पावर आपको मानना है। आपको मानना है पूरी दुनिया एक तरफ और बच्चा एक तरफ, और वो पूरी दुनिया बच्चे के कदमों में है। इतनी बड़ी पावर है बच्चे के हाथ में। अगर आपने ये समझकर अपने पेपर में एग्जाम सेंटर में बैठ गए और बच्चों को सुप्रीम पावर समझकर आपने क्वेश्चन का आंसर निकालना शुरू करा, एक आंसर क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, एक भी, ठीक है, इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। तो बच्चों को आपको सुप्रीम पावर मानना है कि इससे बड़ा कुछ नहीं होने का। जैसे क्वेश्चन आपका पूछा गया था 2011 में पूछा गया था कि अगर एक बच्चा फेल हो गया तो वहां पर ऑप्शन तो अलग थे कुछ, अगर वहां पर ऑप्शन ये भी होते ना कि एक बच्चा फेल हो गया तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है वहां पर जो आंसर था कि पूरी शिक्षण व्यवस्था फेल हो गई, इसका मतलब कतई ये नहीं है कि बच्चे ने इंटरेस्ट नहीं लिया या बच्चा सही से पढ़ा नहीं। भाई इसका मतलब है टीचर ने सही से नहीं पढ़ाया, करिकुलम सही नहीं था, मंत्री सही नहीं था, शिक्षण व्यवस्था सही नहीं थी, ठीक है, देश सही नहीं था, विदेश सही नहीं था। तो आपको ये बात समझ में आ गई कि अगर बच्चा फेल हो गया तो इसका मतलब भाई तुम्हारी शिक्षण व्यवस्था पूरी फेल है। इतनी बड़ी पावर है बच्चे के हाथ में, तो आपको बच्चों को सुप्रीम पावर मानना है, बच्चे की कभी आपको गलती नहीं निकालनी, और बच्चे से जुड़ी जितनी भी चीजें है उसको आपको हमेशा जो है क्या मानना है, हमेशा अप्रिशिएट मानना है, उसको प्राइमरी मानना है आपको हमेशा, ठीक है। इसलिए बच्चा समझ गया कितनी बड़ी पावर रखता है अपने हाथ में। चलिए उसके बाद जो है आपको अपने सचिन सर की डेली क्लास लेनी है। डेली मैं आप लोगों के लिए आठ बजे क्लास लेकर आता हूं, जिसमें मैं आपकी कंटेंट के साथ साथ pedagogy भी आपकी कवर कराता हूं, तो आपकी क्लास के साथ साथ आपकी प्रैक्टिस भी चलती रहेगी, ठीक है। ये काम आपको करना है, वो मैं आपके लिए करा के ही आता हूं, ठीक है, जिसमें सारी चीजें मैं आपकी कवर भी कराता हूं। उसके अलावा अगर आपको pedagogy करनी है, अगर CTET के लिए करनी है, सबसे बढ़िया है आपके पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। इससे बढ़िया तरीका कुछ भी नहीं है। अगर आपने CTET के सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी लगा लिए तो आपका पेपर उससे बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पेपर है उनकी प्रैक्टिस कर लो, उससे बाहर आपका पेपर नहीं जाएगा। एक और बात आपको बता दूं, जैसे आप लोग केवीएस के एग्जाम के लिए जब जाओगे, ठीक है, कुछ महीने के बाद इसकी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। जब उसके लिए आप लोग अप्लाई करोगे तो वहां पर ही आप, आपको देखने को मिलेगी pedagogy, तो सेम आपके टॉपिक देखने को मिलेंगे, और यही जो आप लोग पढ़ रहे हो ना, ये सेम आपको वहां पर काम आएगा, जो pedagogy आप लोग वहां पर पढ़ रहे हो, ठीक है। तो आपको सेम पीवाईक्यू जो यहां पर पढ़ रहे हो वो वहां पर भी आपको हेल्प करेंगे, और जितना कंटेंट आपको यहां पर CTET का मिलेगा वो वहां पर इतना नहीं मिल पाएगा, केवीएस का नहीं मिल पाएगा, वहां पर कंटेंट कम मिलेगा। तो यहां पर यहां का पढ़ा हुआ आपको वहां पर भी हेल्प करेगा, ठीक है, समझ रहे हो। यहां पर आपका बेस स्ट्रॉन्ग हो रहा है, मैं आपको आगे की चीज बता रहा हूं। या आप लोग जैसे सुपर टेट के लिए पढ़ोगे या डीएसएसबी के लिए पढ़ोगे या राजस्थान के मेन एग्जाम के लिए पढ़ोगे, तो आज ही CTET के अपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सोल्व करना शुरू कर दो। इससे बढ़िया तरीका कुछ नहीं है। जो मैंने अपने CTET के नोट्स दे रखे हैं उसमें 2011 से लेके और आपका जो पिछली बार ऑनलाइन एग्जाम हुआ था तब तक के आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दे रखे हैं, उनको अच्छी तरीके से सोल्व कर जाओ, वो सबसे बेस्ट है आपके लिए। उसके अलावा और कोई बुक आपको सोल्व लेनी नहीं है, ठीक है, उनके अंदर सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन दे रखे हैं। तो देखिए मैंने कुछ आपको बेसिक चीज बताई जो आपको pedagogy के लिए सोल्व करने के लिए जरूरी है। कुछ चीजें मैंने आपको यूट्यूब पर डाली हुई है, कुछ यूट्यूब पर आने वाली है, कुछ यूट्यूब पर चल रही है, और कुछ आपको ध्यान रखने वाली चीज बातें है जो आपको ध्यान रखनी है, जैसे बच्चों को आपको सुप्रीम पावर माननी है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। क्या इसमें कोई चीज मैंने ऐसी बताई कि आपको कोई चीज ध्यान रखनी है, याद करनी है? क्या याद करने वाली बात इसमें कोई थी? क्या आपको सचिन सर की क्लास ली थी उसमें कोई याद करने वाली बात होती है pedagogy में? बच्चों को सुप्रीम पावर आपको याद रखना है, क्या इसमें कोई याद रखने वाली बात है?
pedagogy में वो बच्चा स्कोर करके ले जाएगा जो अपना दिमाग की जगह दिल से आंसर देगा। ये मैं बात आपको बता रहा हूं, जो बच्चा दिमाग की जगह दिल से आंसर देगा ना, उसका आंसर आपका हमेशा सही निकलेगा, क्योंकि वो बच्चा बच्चे के परिप्रेक्ष्य में कभी आंसर गलत दे ही नहीं सकता। और जिसने बच्चे के परिप्रेक्ष्य में अपना सही आंसर देगा, जो बच्चे के हित में आंसर देगा, उसका ऑप्शन कभी, उसका ऑप्शन जो है ना कभी भी गलत नहीं हो सकता। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये pedagogy की आपको खासियत होती है। सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट है, सबसे आसान सब्जेक्ट है, पर पता नहीं कुछ बच्चे इससे इतना डरते क्यों है। I hope pedagogy के जितने कंसेप्ट है वो आपकी समझ में आ गए होंगे। जिन्होंने वीडियो नहीं देखी उस वीडियो को देख लेना, इसके ऊपर जल्दी वीडियो आने वाली है। अब मैं प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चन पेपर आप लोगों के साथ सोल्व करता हूं। अब इनके साथ क्वेश्चन पेपर को सोल्व करते हैं, ठीक है।